हेलो दोस्तों कैसे हैं आप आपका स्वागत है थिंक आर्मी में और आज मैं आपके लिए लेकर करें हूँ एक ऐसी वीडियो जिसमें मैं आपको बताने वाला हूँ हमारे आदरनले है प्रदानमंतरी नरेंदर मोदी जी के पांच अपरेल को 9 मिनट तक नो दिये जलाने के ल संदेरी रात में दिया तेरे हात में कुछ लोग कह रहे हैं कि आओ मिलो सजना तुम्हारे इंतिजार में हमने जलाए दिये कुछ इस तरीके की बाते आज सोसल मीडिया पर लोग उछा ले हैं लेकिन इसके पीछे जो रीजन है वो लोग कोई नहीं जानता मैं आपको बता हुई थी जो अटल ब्यारी वाजपेई ने की थी आज पांच अपरेल 2020 को बीजेपी के पूरे 40 साल हो गए हैं तो ऐसे में पांच अपरेल बीजेपी के लिए एक जशन का दिन है यानि के उनके लिए एक सिलवर जुबली से कम नहीं है बड़ी अपोर्चुनिटी है तो ऐ देखना चाती हैं कि हमारे साथ कितने लोग जुड़े हुए हैं और आपको मैं बता दूं कि इस वक्त जो मरकज निजाम الدین का मुद्द है उसको इतना उच्छाल दिया गया है कि उन्होंने इस कोरोना वाइरस को बीमारी से हटाकर मुद्दों से जोड़ दिया है धरम के न मीडिया है हमारी ये मीडिया होता कुछ और है और दिखाती कुछ और है तो ऐसे में हम मीडिया से कुछ एक्सपेक्टेशन नहीं कर सकते हैं ये हर एक देश वासी की जिम्मेदारी है हर एक हिंदू वासी और हर एक मुसल्मान वासी की जिम्मेदारी है कि वो अपना लगाए ना कि किसी के बात पर जाए ऐसे में लोगों को जो सबसे ज़ादे दिक्कत हो रही है गरीब इनसान को रही है लोगडाउन चारों तरफ हो गया है सारी रणनीतियां फेल हैं हैल्थ केर को लेकर के एजुकेशन को लेकर के डॉक्टरों को एकुपमेंट्स नहीं मिल पा रहे हैं जो हाज हालत हमारे देश की हो गई है इस हालत में हमारे जो डॉक्टर से होस्पिटल से वहां पर वैंटिलेटर अवेलेबल नहीं अभी तक वहां पर मास्क नहीं अवेलेबल है वहां पर सैनिटाइजर पूरे इनफ नहीं है और जो हमारी पुलिस है जो चारो मोदी जी अपने 40 साल पूरे होने के उपलक्स में लोगों से दिये जलवा रहे हैं लोग जो है इसको एक दवाई के रूप में ले रहे हैं लेकिन उसके पीछे जो साजिस रची गई है इसके पीछे जो लोगों का मकसद है सरकार का मकसद है लोग उससे बाख़बर है अपने देश वासियों से यही कहना चाहूंगा कि आप अपना दिमाग लगाएं सोचे समझे आज हम जो लोग हैं यंगस्टर्स हैं इसलिए पढ़े लिगे हैं क्या कि कोई भी हमसे कहेगा मुसकी बात पर यकीन कर लेंगे क्या हम इसलिए पढ़ेते कि कोई भी हमसे कुछ भी कहक करवाएगा हम वही करने लग जाएंगे आपने कुछ भी कहा हम माल लेंगे ऐसा नहीं होना चाहिए आप आँख मीच करके आँख मूंद करके किसी के पीछे ना चलें आप अपना दिमाग लगाएए think again सोचो दुबारा सोचो क्योंकि इसके पीछे हमारा क्या फायदा है क्या नुकसान है अगर एक इनसान ये नहीं जान सकता है तो वो कुछ नहीं जान सकता है वो अपना कुछ भला नहीं कर सकता अगर उसे ये समझ में नहीं आ रही कि मुझे इस काम को करने में मेरा भला होगा या मेरा नुकसान होगा अगर वो इतना नहीं जान पा रहा है तो उस वो यूजलेस परसन है उसका कुछ नहीं हो सकता ना उसका भगवान कर सकता है ना लगर सकता है तो ऐसे मेरी सबी लोगों से यही प्रार्तना है कि आप जो है किसी के कहने पर कुछ ऐसा ना करें मैं मानता हूं कि आप दिये की जगे जो है 9000 दिये जलाईए लेकिन उसके पीछे मकसद क्या है आपके दिन की तमन्ना क्या है आपकी आस्था क्या है आप आस्था के लिए करेंगे तो समझ में बात आती है अगर आप ये तर्क लगा रहे हैं कि हमारे जो दिये के जलाने से लाइट टोर्च के बंद कर देने से वो कोरोना भाग जाएगा तो शायद आप इस धरती के सबसे बेवकूफ इनसान है साइंस इस बात को मानने से इंकार कर रही है तो हम क्यों अपने आर्गुमेंट किये जा रहे हैं इसी तर्क पर की होब दोस्तों ये वीडियो आपको जरूर पसंद आई होगी और आपको अगर ये वीडियो पसंद आई है तो हमारे चैनल को जड़ी सा सब्सक्राइब कर झाल